Hello and welcome to my e-lesson. मैं हूँ आपका गुरू और आज के इस वीडियो में मैं आपको Excel में एक और advanced option सिखाने वाला हूँ. वो है horizontal sorting. हम सारे sort करना जानते हैं, correct? Sort करना कैसे होता है? छोटे से बड़ा, बड़े से छोटा, right? लेकिन क्या आपने सोचा कि कभी left to right भी sort कर सकते हैं horizontally? कि अनिल के बाद David आना चाहिए, David के बाद Mohon आना चाहिए, Mohon के बाद Yaseen, Yaseen के बाद जी शान. क्योंकि तभी ये alphabetical sort होगा ना, A, D, M, Y, Z. हम लोग कभी भी vertical sort करते हैं देखिए, ऐसे इसको मैंने select करा, sort पे गया, sort largest to smallest, तो ये देखिए क्या करेगा, ये largest to smallest इसने sort कर दी, अपने इसाब से महीनों के भी आगी पीछे numbers कर दी, इसने, क्योंकि तभी sort हुआ ना, control Z दबाके normal कर रहा हूँ मैं, लेकिन मैं आज आप आपको horizontal sort करना सिखाऊंगा, मैं expect कर रहा हूँ कि आपको normal sorting आती है, फिर भी मैं एक बार आपको cover करके दिखा देता हूँ, ये data मैं देखिए, यहाँ पे copy कर लेता हूँ जरासा, आपके लिए, अब मेरे को इसको sort करना है, कि भाई सबसे बड़ा number सबसे उपर आ जाए, त sorting कर सकता हूँ, तो ये देखिए, सबसे छोटा number इधर, सबसे बड़ा number इधर, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये sorting ऐसी हो, कि horizontal sorting हो, A से लेके Z तक, अभी A है, Z है, D है, M है, Y है, लेकिन A से Z वाली sorting हो, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे करके देखते हैं, मैं क्या करूँगा, मैं इस देटा को select कर लूँगा, ऐसे, alright, select करने के बाद, मैं home टैब में, यहाँ पे sort में जाऊंगा, और जाऊंगा, custom sort में, custom sort में करने के बाद जाऊंगा, मैं options में, options में में मेरे पास option आता है, sort left to right, इसको on करूँगा, okay करूँगा, अब ये मुझसे पूछेगा, कि भई कि इस रो के हिसाब से अपने sort करना है, left to right करना है, तो रो होगे न, मेरे को करना है रो 3 के हिसाब से, क्योंकि नाम तो यहीं पर है न, तो मैं यहाँ से अलग-लग रोज में से चुलूँगा, row number 3, इसको रखूँगा cell value only, और sort करूँगा a to z, क्योंकि मेरे को a से लेके z तक जाना है, अगर z से लेकि a तक लाना है, वो भी सिखाँगा, a to z करेंगे, okay करेंगे, तो देखिए, अनिल आ गया, उसके बाद d से डेविड, m से मोहन, y से यासीन, और z से जीशांग, numbers भी उसी हिसाब से change हो गए, मैं वापस से इसको z to a करना चाहूँ, तो वो भी कर सकता हूँ, custom sort में जाऊंगा, options में जाके ensure करूँगा, मैं sort left to right हूँ, row number 3 ही है मेरी, और यहाँ पे z to a कर दूँगा, तो यह देखिए, जीशांग का data यहाँ पर आ गया, अनिल सबसे last में, है ना बढ़िया चीज यह, इतनी आसानी से आप horizontal sort कर सकते हैं, यह सबसे आसान तरीक है, horizontal sort करने का, आपका पूरा data sort हो जाता है, देखिए, यहाँ पर एक चीज मैंने करी थी, कि जब मैंने data यह select करा था, sort करने के लिए, तो मैंने month sort, month मैंने select नहीं करे थे, अगर month मैं select कर लेता, तो पूरी कहानी गड़बड हो जाती, क्योंकि month मेरे को नहीं छेड़ने थे वो मैंने as it is रखा, बस मैंने यह वाला data select करा, तो sort करते समय आप अपने data का selection पर जरूर ध्यान रखें, यह जो file है, यह practice के लिए अवेलेबल है, मेरे website myelesson.org पर जिसका link description में भी दिया हुआ है, वहाँ से आप file को download कर सकते हैं, और practice कर सकते हैं, आपको अगर वीडियो अच्छा हो, लगा हो, तो जरूर लाइक कीजेगा, और जिनोंने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, जो लोग प्यारे से कमेंट्स करते हैं, उनके लिए और भी ज़्यादा शुक्रिया, और जो सब्सक्राइब करेंगे, पहले से ही शुक्रिया मेरी तरफ से, ख्याल रखें अपना आप, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, this is your dose now, signing off for the day, have a wonderful day ahead, happy learning.